JavaScript के अंदर डॉम को सर्च करने के बहुत सारे मेथड्स होते हैं, जैसे कि get element by ID, get elements by class name, फिर एक डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर होता है जिससे कि आप लोग सीएसएस सेलेक्टर का इस्तेमाल करके किसी भी एलिमेंट को टारगेट कर सकते हैं। इन सारे मेथड्स के बारे में आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताऊंगा और कब कौन सा यूज करना है ये भी बताऊंगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा बैच भी जरूर लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's roll the intro. So guys मैं आ चुका हूं यहां पर और क्लिक करूंगा यहां पर और यहां पर, और उसके बाद यहां पर बटन दबाकर यहां पर फोल्डर बनाऊंगा और यहां पर राइट क्लिक कर कर यहां पर क्लिक करूंगा, फिर यहां पर क्लिक कर कर यहां पर लिख दूंगा। और आज हम जो बात करने वाले हैं जिस चीज़ की, वो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप लोग प्रोजेक्ट्स में सबसे ज़्यादा उसी को इस्तेमाल करोगे। Document dot get element by ID हो गया, document dot get elements by class name, document dot query selector, document dot query selector all. क्या है ये सब चीज़ें, क्या आप बोले जा रहे हो भाई, अभी बताता हूँ। यहाँ पर मैं एक सबसे पहले बनाऊंगा पांच बॉक्सेस और इन सब बॉक्सेस में मैं एक ही बात लिखूंगा और वो क्या होगी, मैंने एक नाम लिख दिया यहाँ पर, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक स्क्रिप्ट लगाऊंगा, स्क्रिप्ट एस आर सी और स्क्रिप्ट डॉट जे एस, ठीक है। और एक स्क्रिप्ट यहाँ पर बना लेता हूँ जल्दी से, स्क्रिप्ट डॉट जे एस, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देखो ये जो स्क्रिप्ट डॉट जे एस बनाई है मैंने, कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर हैरी लिख दूंगा सिर्फ। और इसको मैं जैसे ही रन करूँगा अपनी index dot H T M L को, आप लोग को यहाँ पर ये दिखेगा, ठीक है। अब मैं आप लोगों को जो बताना चाहता हूँ वो ये है कि आप लोग इंडिविजुअल एलिमेंट्स को टारगेट करके मान लो उनकी C S S class change करना चाहते हो तो कैसे करोगे, ठीक है। तो मान लो मैं चाहता हूँ कि ये वाला जो भूपेंद्र जोगी है, थर्ड वाला, देखो ये सारे भूपेंद्र जोगी हैं, ठीक है, सबके सब भूपेंद्र जोगी हैं। और मान लो मैं यहाँ पर स्टाइल करना चाहता हूँ और मैं लिखूँगा डॉट बॉक्स के अंदर जो हाइट है वो कर दो थर्टी फोर पिक्सल्स, विड्थ कर दो थर्टी फोर पिक्सल्स और आपका मार्जिन कर दो थर्टी फोर पिक्सल्स, मार्जिन कर दो थर्टी फोर पिक्सल्स और पैडिंग कर दो थर्टी फोर पिक्सल्स और बॉर्डर कर दो टू पिक्सल सॉलिड ब्लैक, ठीक है। तो ये करके ना ये बॉक्सेस कुछ इस तरह से दिखेंगे। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो मेरा तीसरा बॉक्स है वो रेड हो जाए, उसका बैकग्राउंड रेड हो जाए, तो मैं कैसे उसको टारगेट करूँगा। या तो मैंने आप लोगों को जो पुराने वीडियो में, पिछला वाला जो हमारा वीडियो था उसमें मेथड बताया था कि आप लोग इंडिविजुअल बॉक्सेस के क्या कर सकते हो, पेरेंट को टारगेट करके उसके तीसरे चिल्ड्रन को एक्सेस कर सकते हो और कह सकते हो कि मुझे इस तीसरे चिल्ड्रन का क्या चाहिए, एक्सेस चाहिए, और उसका मैं dot style dot background colour करके चेंज कर सकता हूँ। लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं है। अगर मैं यहाँ पर एक मेथड का प्रयोग करूँ, मैं करूँ let A is equal to या फिर लेट बी एच यूज यानी भूपेंद्र जोगीज इज इक्वल टू, पूरा ही लिख देता हूँ, भूपेंद्र जोगीज is equal to, और मैं यहाँ पर लिखूँ document dot get elements by class name. और ये आपका, आपको पूरा टाइप करने की ज़रूरत नहीं है, आपकी I D E आपको बता देगी, ठीक है। और मैं कहूँगी मुझे वो सारे एलिमेंट्स चाहिए जिनमें बॉक्स नाम की क्लास लगी हुई है, और मैं इसको प्रिंट करना चाहता हूँ, कॉन्सोल डॉट लॉग करना चाहता हूँ। बी जे लिखूंगा तो भूपेंद्र जोगी आ जाएगा, क्योंकि ये वाला बी ले लेगा और ये वाला जे ले लेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग देखो, जैसे ही मैं यहाँ पर कंसोल आप लोगों को दिखाऊंगा तो यहाँ पर ये सारे बॉक्सेस आ चुके हैं। अब मैं कह सकता हूँ कि यार जो मेरा सेकंड वाला यानी कि इंडेक्स टू वाला, क्योंकि यहाँ से तीसरा भूपेंद्र जोगी है, मैं कह सकता हूँ कि भूपेंद्र जोगीज टू, और मैं यहाँ पर लिखूँ dot style dot dot style dot C S S, sorry dot style dot background colour, background colour is equal to, और अगर मान लो मैं यहाँ पर रेड कर दूँ तो मुझे इसका बैकग्राउंड कलर जो है वो रेड होता हुआ मिल जाएगा, ठीक है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। अब मैं काम करता हूँ यार, इसको बॉक्सेस कर देता हूँ ताकि ये रिप्रेजेंट करे उस चीज़ को जो कि ये है, ठीक है। कभी भी अपने कोड में आप इस तरह से वेरिएबल्स ना बनाएं जो कि वो नहीं है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बॉक्सेस लिखूंगा कि ये सारे बॉक्सेस हैं, और मैंने क्या किया कि जो मेरा सेकंड इंडेक्स का बॉक्स था उसके बैकग्राउंड कलर को रेड कर दिया। बहुत ही सिंपल सा काम किया है मैंने, कुछ बड़ा काम नहीं किया है। लेकिन ज़रा सोचो कि यहाँ पर मैं एक और बॉक्स यहाँ पर इंसर्ट कर दूँ बीच में, मेरी, मेरी मर्ज़ी, मैं यहाँ पर मान लो एक और बॉक्स इंसर्ट कर देता हूँ। और मैं एक चीज़ और करता हूँ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ वन, यहाँ पर लिखता हूँ टू, यहाँ पर लिखता हूँ थ्री, यहाँ पर लिखता हूँ फोर, यहाँ पर लिखता हूँ फाइव। अब यहाँ पर ये क्या है ना, इसकी ऑर्डरिंग पे डिपेंड कर रहा है। मैंने यहाँ पर क्या किया है कि तीसरे बॉक्स को रेड किया है, लेकिन मैं चाहता हूँ तीसरा बॉक्स रेड ना हो कि थ्री नंबर वाला बॉक्स रेड हो। मेरे कहने का मतलब ये है कि मान लो मैंने एक नया बॉक्स यहाँ पर इंसर्ट कर दिया ढाई, ठीक है, टू पॉइंट फाइव वाला, तो क्या होगा कि अब थ्री वाला बॉक्स रेड नहीं होगा, ये रेड होगा। क्यों होगा ये रेड? 2.5 रेड इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पर मैं रेड किसको कर रहा हूँ, दूसरे इंडेक्स वाले एलिमेंट को कर रहा हूँ। लेकिन मैं चाहता हूँ एक पर्टिकुलर एलिमेंट को रेड करना, तो मैं क्या करूँगा कि इसमें एक आईडी दे दूंगा। और आईडी हम कब देते हैं? आईडी हम तब देते हैं जब हमें टारगेट करना होता है एक पर्टिकुलर एलिमेंट को, मैंने आप लोगों को बताया था। और मैं अगर इसमें आईडी रेड दे दूं एंड इंस्टेड ऑफ सेइंग कि boxes two dot style dot background colour is equal to red, ये ना करते हुए मैं यूज़ कर सकता हूँ document dot get element by ID. तो आप लिखो जी ई गेट एलिमेंट, बी लिख दो, आई लिख दो, एंटर मारोगे तो गेट एलिमेंट बाय आईडी आ जाएगा। ये ट्रिक होती है कि आप जी लिखो, ई लिखो, बी लिखो और ऑटोमेटिकली सजेस्ट हो जाएगा। ये आपके वेरिएबल नेम्स के लिए भी काम करेगा, ये आपके जो बिल्ट इन मेथड्स होते हैं उनके लिए भी काम करेगा। और यहाँ पर मैं लिखूंगा डॉट स्टाइल और यहाँ पर dot background colour is equal to red, जो चीज़ मैंने यहाँ पर करी थी वो मैं करूँगा। अब क्या होगा, अब इंस्टेड ऑफ सेकेंड इंडेक्स वाला एलिमेंट को रेड करने की बजाय ये क्या करेगा कि ये देखेगा कि, और मैं यहाँ पर एक चीज़ और करूँगा यार, गेट एलिमेंट बाय आईडी में यहाँ पर आईडी भी लिखूंगा कि कौन सी आईडी। ये क्या करेगा कि रेड कलर की जो, सॉरी रेड नाम की जो आईडी है, इसका नाम कुछ भी हो सकता है, मैं इसका नाम रेड बॉक्स भी कर सकता हूँ, लेकिन हाँ फिर मुझे यहाँ पर आईडी भी रेड बॉक्स करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर रेड बॉक्स लिखा, यहाँ पर भी रेड बॉक्स लिखा। इसने कहा कि भाई जिस भी एलिमेंट में रेड बॉक्स है उसे सेलेक्ट कर लिया जाए, उसके स्टाइल को बैकग्राउंड कलर को रेड कर दिया जाए तो क्या होगा इस बार, ये वाला रेड होगा जिसमें भी मैंने आईडी डाली हुई है। अब अगर मैं यहाँ पर एक एलिमेंट इंसर्ट करूँ 1.5, तो यही वाला एलिमेंट रेड होगा क्योंकि मैंने इसको आईडी से सेलेक्ट किया हुआ है। तो आप देखो यहाँ पर कि यही एलिमेंट रेड है, ठीक है। तो इसलिए जो है हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। I hope समझ में आ रहा है सबको कि यार ये मेथड क्यों यूज़ करना है और क्या इसका इस्तेमाल है। और बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, लेकिन सबसे ज़्यादा हम इसी को इस्तेमाल करने वाले हैं इस कोर्स के अंदर। जब बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स बनाएंगे ना तब भी इस्तेमाल करेंगे इसी को। अब देखो यहाँ पर DOM navigation properties are helpful when the elements are close to each other. If they are not close to each other, we have some more methods. अब देखो क्या होता है कि यार parent, sibling, next sibling, previous sibling, जब elements close to each other हैं और कम एलिमेंट्स हैं तब आप लोग यूज़ कर सकते हो पेरेंट चाइल्ड वाला जो हमने मेथड यूज़ किया था पिछले वीडियो में। लेकिन कभी-कभी एक पर्टिकुलर एलिमेंट को आईडी से टारगेट करना चाहोगे, document dot get element by ID use कर लो। कभी-कभी क्या चाहोगे आप कि क्लास नेम से टारगेट करना चाहोगे, और यहाँ पर गेट एलिमेंट्स है, गेट एलिमेंट नहीं है, याद रखना इस बात को, get elements by class name है, क्योंकि एक क्लास अलग-अलग एलिमेंट्स में हो सकती है, मल्टीपल एलिमेंट्स में हो सकती है, इसलिए एलिमेंट्स होता है यहाँ पर। लेकिन आईडी वाले में एलिमेंट होता है क्योंकि एक ही एलिमेंट में एक आईडी होगी, वो आईडी दूसरे एलिमेंट में नहीं हो सकती। आप डाल दो तो वो एक गलत बात होगी, लेकिन बाय रूल आपको जो आईडी है, आईडी मीन्स आइडेंटिफायर, वो एक ही एलिमेंट में आप लोग डालोगे। फिर होता है क्वेरी सेलेक्टर। अब मैं क्वेरी सेलेक्टर आपको बताता हूँ। क्वेरी सेलेक्टर क्या करता है। अब यही काम मैं क्वेरी सेलेक्टर से भी कर सकता था। मैं ये कह सकता था डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर, और मैं कह सकता था डॉट, और मैं कहूँगा बॉक्स। ये क्या करेगा, ये सेलेक्ट करेगा पहला बॉक्स, पहला बॉक्स सेलेक्ट करेगा जिसमें क्लास बॉक्स हो, डॉट बॉक्स। एक चीज़ नोट करना, यहाँ पर मैंने डॉट नहीं लगाया था, यहाँ पर मैं डॉट लगा रहा हूँ, यहाँ पर मैं C S S selector use करूंगा। अब अगर मैं यहाँ पर style dot background colour is equal to green कर दूं तो ये जो है इसका बैकग्राउंड कलर जो है वो ग्रीन हो जाएगा, ठीक है। वर्ड रैप कर लेता हूँ और यहाँ पर आप देखो इसका बैकग्राउंड कलर ग्रीन हो जाना चाहिए था, नहीं हुआ। Let me see what's wrong. मैंने मे बी कोई स्पेलिंग मिस्टेक करी है। मैंने कहा document dot query selector dot box, okay, तो यहाँ पर गलती से ये कंप्यूटर स्टाइल आ गया। अब देखो ये ग्रीन हो गया, ठीक है। तो ये ग्रीन हो जाता है जब भी आप इसको इस तरह से इनलाइन सी एस एस में बाय JavaScript जो है ऐड करते हैं तो, ठीक है। तो मैंने क्या किया, इनलाइन सी एस एस ऐड करी यूजिंग JavaScript. लेकिन एक बात है, ये सारे बॉक्सेस को ग्रीन नहीं करेगा, ये पहला जो भी सेलेक्टर मैच कर जाएगा उसके साथ काम करेगा, ठीक है। लेकिन आप चाहते हो कि यार सारे मुझे चाहिए, तो उसके लिए आप क्या करोगे, आप ये ना यूज़ करके आप यूज़ करोगे ये document dot query selector all. लेकिन ये इतना सिंपल नहीं होगा। Document dot query selector all आप जैसे ही करोगे क्या होगा, मैं आपको दिखाता हूं कंसोल लॉग करके।
ये एक H T M L collection return करेगा। जब आप कहते हो document dot query selector dot box, तब ये पहला एलिमेंट रिटर्न करता है जो डॉट बॉक्स सेलेक्टर से मैच हुआ। लेकिन जब आप कहते हो document dot query selector all, तब वो एक H T M L collection return करेगा और वो H T M L collection कुछ इस तरह से दिखेगी जिसमें सारे वो एलिमेंट्स आएंगे जिसमें क्लास बॉक्स है, जिसमें क्लास क्या है, बॉक्स है। अब आप चाहते हो कि इन सब का बैकग्राउंड ग्रीन हो जाए तो क्या करोगे, तो यूज़ करना पड़ेगा आपको थोड़ा सा दिमाग। ऐसा नहीं है कि आप ये कर दोगे अगर तो ये, बहुत सारे लोग ये सोचेंगे ये कर दो हो जाएगा, नहीं, नहीं होगा ये। इवन मैं कॉन्सोल लॉग हटा दूं तब भी नहीं होगा। मैं इसको ज़रा सही से लिखता हूँ और आपको बताता हूँ कि ये नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं ऐसे करूँगा तो ये कहेगा कि भाई एरे में आप यूज़ नहीं, sorry H T M L collection में आप dot style dot background colour green नहीं कर सकते। देखो एरर आ गया, ये कह रहा है कि भाई can not set properties of undefined setting background colour. ये कह रहा है भाई एरे का डॉट स्टाइल कुछ होता ही नहीं है, sorry H T M L collection का डॉट स्टाइल कुछ होता ही नहीं है। आप अगर किसी एक एरे का डॉट स्टाइल कर लो या स्ट्रिंग का डॉट स्टाइल कर लो, क्या मतलब वो इस बात का, किसी एलिमेंट का डॉट स्टाइल करो तो समझ में आती है बात। तो आपको फॉर लूप का इस्तेमाल करके इस एच टी एम एल कलेक्शन के, इस नोड लिस्ट के सारे एलिमेंट को एक्सेस करना पड़ेगा। ये एक नोड लिस्ट रिटर्न करता है, ठीक है। तो इसके सारे एलिमेंट्स को आप लोगों को एक एक करके क्या करना पड़ेगा, सेट करना पड़ेगा इनका स्टाइल। वो कैसे करेंगे, तो उसके लिए हमारे पास एक मेथड होता है फॉर ईच, ठीक है। तो ये जो काम मैंने किया है मैं ऐसे नहीं करूंगा, मैं कहूँगा डॉट फॉर ईच और यहाँ पर मैं एक एरो फंक्शन लिखूंगा और एरो फंक्शन लिखने के बाद मैं यहाँ पर अगर कॉन्सोल डॉट लॉग ई लगाऊं तो एक एक करके सारे एलिमेंट्स प्रिंट हो जाएंगे। आप देखो एक दो तीन चार पाँच, ये एक एक करके मैंने अभी प्रिंट किए हैं। मैंने प्रिंट नहीं करूँगा, मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा ई डॉट और मैं कहूँगा स्टाइल डॉट स्टाइल डॉट और यहाँ पर जो बैकग्राउंड कलर, ये जो चीज़ है जो मैंने ग्रीन करी थी, ये पूरा कॉपी करके यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पर ये करने से ये सारे ग्रीन हो जाएंगे। मुझे क्या करना पड़ा, फॉर लूप लगाना पड़ा। क्या मैं ट्रेडिशनल फॉर लूप लगा सकता हूँ, क्लासिकल वाला for loop, for I is equal to zero, I is less than, ये जो नोड लिस्ट है dot length I plus plus, फिर उसके अंदर, हाँ भाई कर सकते हो, आपकी मर्जी है, कोई भी फॉर लूप इस्तेमाल करो, ठीक है। तो यार ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर अगर मैं क्वेरी सिलेक्टर ऑल से एक नोड लिस्ट रिटर्न करवा रहा हूँ तो इस नोड लिस्ट को मुझे आइटरेट करना पड़ेगा और इसके हर एलिमेंट पे मुझे style dot background colour green करना पड़ेगा। ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। सो, ये यहाँ पर आप लोगों ने देखा कि जब हम क्वेरी सेलेक्टर इस्तेमाल करते हैं तब ऐसा ही कर सकते हैं डायरेक्टली, क्योंकि वो सिर्फ एक एलिमेंट रिटर्न करता है, लेकिन query selector all multiple elements return करता है एक नोड लिस्ट में। तो उस नोड लिस्ट को हमें आइटरेट करना पड़ेगा और उनके इंडिविजुअल एलिमेंट्स के साथ काम करना पड़ेगा। ये हम बहुत ज़्यादा करेंगे जब हम प्रोजेक्ट्स बनाएंगे, तो, तो इस चीज़ को आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। तो मैंने क्वेरी सिलेक्टर आपको बताया, मैंने क्वेरी सिलेक्टर ऑल आप लोगों को बताया। अब क्या होता है, get elements by tag name होता है। Get elements by tag name क्या होता है, अगर मैं कहूँ document dot document dot get elements by tag name और मैं अगर यहाँ पर डिव कर दूँ तो सारे डिव्स आ जाएंगे इस पेज के। देख रहे हो सारे डिव्स आ गए, इसमें पेरेंट डिव भी आ जाएगा कंटेनर वाला, समझ रहे हो, जितने भी डिव्स हैं सब आ जाएंगे, ठीक है।
तो अगर आपको चाहिए, और ये H T M L collection return करता है, ठीक है, ये नोड लिस्ट रिटर्न करता है। क्या आपको याद रखने की ज़रूरत है क्या H T M L collection return करता है, क्या नोड लिस्ट रिटर्न करता है? नहीं, नहीं, याद रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितना भी काम हम करेंगे वो हम देख कर कर लेंगे और हमारा काम हो जाएगा। और over the period of time हम मेमोराइज जितना भी हमारे दिमाग में बैठेगा वो खुद बैठ जाएगा ऑटोमेटिकली। मुझे जितना भी रटा हुआ है, मैंने कभी बैठ के रटा नहीं है इस इंटेंशन से कि यार मुझे ये सब याद करना है। प्रोजेक्ट्स बना बना के इंडस्ट्री में काम कर करके, दैट्स अबाउट इट, ठीक है। तो टैग नेम है आपके पास, क्लास नेम, ये सब मैंने आप लोगों को बता दिया। फिर आप जो है गेट एलिमेंट्स बाय नेम, जो कि नेम एट्रीब्यूट से सर्च करता है, वो भी यूज़ कर सकते हो। फिर इसके बाद एक और होता है मैचेस, क्लोजेस्ट और कंटेन्स। ये जो मेथड्स हैं ये भी मैं आप लोगों को बताता हूँ बहुत शॉर्ट में। अगर आप किसी भी एक एलिमेंट में लिखते हो एलिमेंट डॉट मैचेस और एक सी एस एस देते हो, तो वो ये चेक करेगा कि क्या आपका एलिमेंट इस सी एस एस सेलेक्टर को मैच करता है कि नहीं। यानी कि अगर एक सी एस एस सेलेक्टर से उस एलिमेंट को टारगेट किया जाए तो वो टारगेट होगा कि नहीं, ठीक है। तो ये एक, एक एलिमेंट एक गिवन सी एस एस को मैच करता है कि नहीं, ये बताएगा। इसका एग्जाम्पल आप लोगों को दिखा देता हूँ। अब जैसे मान लो मैं कहूँ कि मुझे चाहिए, क्या चाहिए मुझे, मान लो मैं कहूँ ई इज़ इक्वल टू, मुझे सारे एलिमेंट्स चाहिए ज़ीरो वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो मैं कहूँ ई फोर, ई फोर, ठीक है, डॉट मैचेस, क्या ये मैच करता है ये वाला सेलेक्टर रेड बॉक्स? हाँ भाई करता है, इसमें रेड बॉक्स आईडी लगी हुई है तो ये ट्रू रिटर्न करेगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पर ई थ्री के साथ यही काम करूँ तो नहीं करेगा ट्रू रिटर्न, कहेगा नहीं है भाई ये सेलेक्टर मैच नहीं होता है, ठीक है। कूल, एकदम क्लियर है, ठीक है। तो ये है हमारा मैचेस। अब इसके बाद क्लोजेस्ट क्या है, to look for the nearest ancestor that matches the given C S S selector. आपने एक सी एस एस दी, ठीक है, और उसके बाद ये देखेगा कि इसका सबसे क्लोजेस्ट जो है एलिमेंट कौन सा है जो इस सी एस एस सेलेक्टर को मैच करता है। मैं आपको दिखाता हूँ, मैं यहाँ पर क्लोजेस्ट जो है लिखूंगा और आप लोगों को पता चलेगा। और यहाँ पर मैंने लिखा ई थ्री डॉट क्लोजेस्ट और इसने यहाँ पर नल दिया क्योंकि ना ही तो ये मैच करता था, ना ही इसका पेरेंट मैच करता था, एंड सो ऑन, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ डॉट कंटेनर, डॉट कंटेनर, तब क्या होगा, तब इसका पेरेंट जो है सी एस एस सेलेक्टर को मैच करता है। तो ये क्या करेगा, पेरेंट के पास जाएगा, उसके पेरेंट के पास जाएगा, उसके पेरेंट के पास जाएगा। अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ एच टी एम एल, तब इसने क्या किया, H T M L tag दे दिया, यानी कि ये पेरेंट पे जाएगा, उस पर चेक करेगा, पहले खुद एलिमेंट पे चेक करेगा क्या ये सी एस एस सेलेक्टर लागू होता है, नहीं होता है, तो पेरेंट पे जाएगा, उसके पेरेंट पे जाएगा, फिर उसके पेरेंट पे जाएगा, जब तक कुछ मैच ना हो जाए। और कुछ मैच नहीं हुआ तो नल रिटर्न कर देगा, जैसे कि आप लोगों ने देखा। फिर होता है contains, returns true if element B is inside element A, यानी कि अगर एलिमेंट बी एलिमेंट ए के अंदर है तो ये रिटर्न करेगा ट्रू, और अगर एलिमेंट ए एलिमेंट बी ही है तब भी ये ट्रू रिटर्न कर देगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर कहूँ डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर, मैं आप लोगों को ये करके दिखाता हूँ कि भाई जो कंटेनर है, ठीक है, डॉट, और इसके बाद मैं अगर कहूँ कंटेन्स, क्या ये कंटेन करता है, कंटेन्स और मैं यहाँ पर लिख दूँ ई टू, जो कि हमारा ये वाले ई का सेकंड वाला ये वाला डिव है, ठीक है। क्या ये रिटर्न करता है, कंटेन करता है, और ये कह रहा है डॉट कंटेन्स की स्पेलिंग मैंने गलत लिख दी है, मैं इसकी स्पेलिंग ठीक करता हूँ, कंटेन्स, ठीक है। तो हाँ भाई कंटेन करता है, लेकिन अगर मैं कहूँ कि query selector dot container dot contains, और अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ क्या ये कंटेन करता है ई जीरो को, क्या ये खुद को कंटेन करता है, तो भी ट्रू आएगा, ठीक है। आता है ऐसा जब कोई एलिमेंट दो और आप पूछो कि क्या ये इसी को कंटेन करता है तो ट्रू आता है, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर लिखूँ डॉट कंटेन्स और मैं कहूँ डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर और मैं यहाँ पर लिख दूँ बॉडी, ठीक है, तो यहाँ पर उप्स, तो यहाँ पर फॉल्स देखने को मिलेगा, क्योंकि जो बॉडी है वो इस कंटेनर के अंदर नहीं है। इनफैक्ट बॉडी के अंदर कंटेनर है। तो अगर मैं ये दोनों चीज़ें स्विच कर दूँ, यानी कि मैं यहाँ पर कर दूँ बॉडी और यहाँ पर कर दूँ कंटेनर, ये डॉट कंटेनर, तब ये मुझे ट्रू बताएगा, क्योंकि जो बॉडी टैग है उसके अंदर ये कंटेनर वाला डिव है। अगर आप लोग यहाँ पर देखो तो ये जो बॉडी है मेरी इसके अंदर कंटेनर है, कंटेनर के अंदर बॉडी नहीं है, ठीक है। तो ये तीन मेथड्स भी बहुत काम के हैं, इसलिए कहता हूँ नोट्स डाउनलोड कर लो, बहुत काम आएंगे। सो आई होप कि आप लोग को ये सब चीज़ें समझ में आ गई हैं। अब एक बात यहाँ पर आप लोगों को बोलना चाहूँगा और वो ये है कि अगर आप लोगों को ये सारी चीज़ें बोर लग रही हैं तो ये सब चीज़ें काम आने वाली हैं जब हम लोग प्रोजेक्ट्स बनाएंगे। तो आप लोग बहुत पेशेंटली वेट करो और मुझ पर पूरा भरोसा रखो कि मैं अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स इस कोर्स में आप लोगों को बनवाने वाला हूँ और आप लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है। लेकिन कुछ बेसिक्स मुझे पता है बहुत सारे लोगों के क्लियर नहीं होंगे। क्या आप अपने आप से पूछना कि आपको इन तीन मेथड्स के बारे में पता था, आप अपने आप से पूछना कि क्या आप लोगों को ये सब के बारे में पता था, क्या आप लोगों को ये जो चाइल्ड नोड पेरेंट नोड है इसके बारे में पता था। अगर नहीं पता था और आप लोग बहुत जल्दीबाजी में चल रहे हो और सोच रहे हो कि यार जल्दी से प्रोजेक्ट्स बना लें, तो वो भी एक गलत थिंकिंग है, इस बात को आप समझें। और मैंने देखा बहुत सारे लोग कह रहे हैं यार जल्दी से जल्दी प्रोजेक्ट्स बनवाओ, तो प्रोजेक्ट्स भी हम लोग बनाएंगे, do not worry about it. और अगर आपने अभी तक ये Playlist एक्सेस नहीं करी तो उसको एक्सेस करें, बुकमार्क करें, सेव करें। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.